हेलो नमस्कार, आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूं। सभी छात्राओं और महिलाओं को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। शुरुआत करेंगे एट्थ ऑफ मार्च के फर्स्ट एडिटोरियल सेशन की, और उससे पहले थोड़ी सी कोर्सेज की जानकारी। तो एक तो ये Grammar का कोर्स आप बाई कर सकते हैं, काफ़ी सारे बच्चों ने बाई किया हुआ है और वो लोग जानते हैं कि किस प्रकार से वो इम्प्रूव कर पा रहे हैं अपनी Grammar को, साथ ही Vocabulary भी सीख रहे हैं एक अलग तरीके से। तो ये कोर्स आप बाई कर सकते हैं। इसके लिए आपको सीधा सा काम करना है, Ashish Classes application download करना है प्ले स्टोर से। इसे डाउनलोड करने के बाद और भी बहुत सारे कोर्सेज यहाँ पर नज़र आपको आएंगे। इन कोर्सेज में सबसे पहले बात करें क्लोज टेस्ट और पैराजम्बल की। यहाँ जो भी क्लोज टेस्ट या पैराजम्बल आपको प्रोवाइड करवाए गए हैं या आगे प्रोवाइड करवाए जाएंगे, वो सब के सब न्यूज़पेपर से बनाकर प्रोवाइड करवाए जाते हैं। पीडीएफ मिलता है, वीडियो सॉल्यूशन मिलता है, तो ये कोर्स आप बाई कर सकते हैं। कुछ ई बुक्स भी हैं जिनमें तीन ई बुक्स Vocabulary की है, जहां एडिटोरियल वर्ड्स 2020 पिछले साल आपने मेरे साथ पढ़े थे, वो सब एडिटोरियल वर्ड्स इन तीन बुक्स में दिए गए हैं। एग्जाम्पल सेंटेंसेज है, पार्ट ऑफ स्पीच है, हिंदी मीनिंग है, इंग्लिश मीनिंग है, तो सब कुछ एक कंप्लीट पैकेज आपको यहाँ पे मिलेगा। साथ ही ये वाला जो बैच है The Hindu Editorial Analysis का, ये हर वेंसडे को स्टार्ट करते हैं, तो अब इस वेंसडे को मीन्स परसों स्टार्ट हम करेंगे इस बैच को। और अभी तक लगभग 83 बैचेज हम लोगों ने स्टार्ट कर दिए हैं, एटी फोर्थ बैच शायद ये रहेगा। तो इसमें दो एडिटोरियल्स पर डे मिलते हैं। एक एडिटोरियल यही होगा जो शाम को पाँच बजे आप लोग देखते हैं यूट्यूब पर। बस फर्क ये है कि यहाँ पर पीडीएफ उपलब्ध होता है, ताकि जो भी वर्ड्स मैंने पढ़ाए हैं या एडिटोरियल आप पहला पढ़ना चाहते हैं तो वो पढ़ सकते हैं, अर्ली एक्सेस भी मिल जाता है। दूसरा एडिटोरियल जो कि बोर्ड पर नहीं मिलता, स्क्रीन पर मिलता है, वो भी डिमांड के अनुसार। बहुत सारे बच्चे कहते हैं कि सर मैं बोर्ड पर नहीं पढ़ना पसंद, तो उनका भी ध्यान रखा गया है, इसलिए मोबाइल स्क्रीन पर ही आप देख पाएंगे उसको, ठीक है। तो वो एडिटोरियल भी आपको यहाँ पर मिलेगा, पीडीएफ के साथ मिलेगा। तो ये दोनों एडिटोरियल्स अगर आप चाहते हैं एक साथ पढ़ना तो आप ये कोर्स बाई कर सकते हैं। आइए स्टार्ट करें। मिसप्लेस्ड concern नाम से आज का एडिटोरियल है। दोस्तों, अंग्रेजी अखबार पढ़ना कितना आसान हो सकता है वो आपने मेरे साथ सीखा है, और हर संभव कोशिश रहती है कि जितना भी आसान तरीके से एक्सप्लेन कर सकूं उतना मैं बताऊं आपको। यहाँ बहुत ही सिंपल तरीके से, देखो काफ़ी मेहनत लगती है एक वीडियो के पीछे। एक वीडियो आप अगर लेंथ देखकर अनुमान लगाते हैं कि 35 मिनट का वीडियो है, 30 मिनट का वीडियो है, इतनी ही मेहनत ऐसा नहीं है, उसके पीछे की दो घंटे की मेहनत और भी रहती है। आपको सब्जेक्ट निकाल कर दिया जाता है, आपको Vocabulary दी जाती है, ठीक है। उसको मैं पहले खुद से पढ़ता हूँ, कैसे एक्सप्लेन करना है वो समझता हूँ, उसके बाद में ये एडिटोरियल आप तक पहुँचता है। तो आप इसकी कद्र करें, सम्मान करें, दोस्तों तक ज़रूर से शेयर करें और एक लाइक ज़रूर करके जाएं।
अगर आपको ये सेशन समझ में आता हो। देखिए, सबसे पहले तो इसका टाइटल देखें, मिसप्लेस्ड concern नाम से टाइटल है और इस टाइटल में ही अगर Grammar की बात हम करें तो concern नाउन है, मिसप्लेस्ड एडजेक्टिव है। concern चिंता को बोलते हैं और चिंता कैसी है, मिसप्लेस्ड concern है। मिसप्लेस्ड का मतलब जो सही स्थान पे नहीं रखा गया, ठीक है, किसी चीज को रखना यहाँ है, रख दिया यहाँ पे, तो ये मिसप्लेस्ड हो गया, ठीक है। तो ये यहाँ पे क्या अर्थ निकालोगे, तो ये इनअप्रोप्रिएट कह सकते हो, ठीक है। कोई चीज को जहां पे रखना है उसकी जगह कहीं और रख दिया, वो चीज, अ, मतलब गलत, गलत जगह पे रख दी गई है, उसे मिसप्लेस्ड कहते हैं। अब मिसप्लेस्ड का यहाँ पे मतलब है ऐसी चिंता जो कि वास्तव में किसी और दिशा में होनी चाहिए थी लेकिन हो रही किसी और दिशा के लिए है, किसी और चीज के लिए है, तो वो मिसप्लेस्ड concern है, इनअप्रोप्रिएट concern है कह सकते हो, अनुपयुक्त एक चिंता यूं कहा जा सकता है, ठीक है। अब यहां देखिए क्या कहना चाहता है, it is है, देखो सबसे पहले शुरुआत में ये एडिटोरियल थोड़ा सा लग सकता है आपको कि ट्रिकी है, थोड़ा सा मुश्किल लग सकता है लैंग्वेज, लेकिन जैसे जैसे आगे बढ़ोगे वैसे वैसे बहुत ही आसान ये होता जाएगा। कुछ वर्ड्स जरूर आप नए सीखोगे यहाँ पे। तो देखिए, it is a matter of concern, it subject है, is verb है, यह एक चिंता का विषय है। मैटर का मतलब मुद्दा, मामला। तो ये एक चिंता का विषय है that the supreme court, कि सुप्रीम कोर्ट ने चोज, चूज की सेकंड फॉर्म है, चुना क्या, to convert a routine hearing, convert करना। सुप्रीम कोर्ट ने चुना कि बदल दिया जाए, कन्वर्ट कर दिया जाए क्या, a routine hearing. Routine hearing का मतलब हियरिंग का सुनवाई होता है, और हियरिंग यहाँ पे ये भी समझो कि नाउन है, अन्यथा वर्ब के रूप में जब हियर का यूज करते हो तो उसमें आईएनजी नहीं लगता है, ठीक है। तो ये एक रूटीन हियरिंग जो है, रूटीन हियरिंग मतलब जो आम दिन, मतलब एक दिनचर्या के अंदर एक सामान्य तौर पर जब हम हियरिंग देखते हैं, मतलब हियरिंग का हम लोग कभी भी हम क्या कह सकते हैं कि जैसे अपीयर होती है हमारे सामने हियरिंग, सुनवाई जो चलती रहती है कोर्ट में, उस रूटीन हियरिंग को, और रूटीन हियरिंग किसको लेकर है, एक पिटीशन को लेकर है। पिटीशन का मतलब होता है याचिका, और ए लगा हुआ है तो ये नाउन हो गया। For an anticipatory bail, anticipatory bail को एडवांस बेल भी कह सकते हो, जमानत। और जमानत कैसी, <clears throat> कोई नॉन बेलेबल ऑफेंस किसी ने कर दिया हो, गैर जमानती अपराध किसी ने कर दिया हो, ठीक है, और उसमें गिरफ्तारी से पहले ही आप अगर बेल याचिका लगा दें, आप यदि आप बेल चाहते हैं, जमानत चाहते हैं, एक याचिका लगा दी आपने, तो उसको बोलते हैं एंटिसिपेटरी बेल। गिरफ्तारी से पहले जो एक अर्जी लगा देते हो जमानत के लिए, उसे कहते हैं एंटिसिपेटरी बेल, ठीक। From an executive of the, uh, Amazon Prime Video, और ये यहाँ पे एंटिसिपेटरी बेल किसने दायर की थी, किसने याचिका लगाई थी, ये है एग्जीक्यूटिव। एग्जीक्यूटिव होता है एक, कह सकते हो एक हाई पोजीशन पर बिजनेस, कोई बिजनेस है उसमें एक बड़ी अथॉरिटी जो होती है, जो डिसीजन लेती है किसी मामले में, उसको एग्जीक्यूटिव बोलते हैं। तो अमेजन प्राइम वीडियो ये एक ओटीटी प्लेटफॉर्म है, आप जानते हैं नेटफ्लिक्स या हॉटस्टार या अमेजन प्राइम वीडियो, इनके थ्रू आप इंटरनेट के माध्यम से वीडियो देखते हैं, इनको ओटीटी प्लेटफॉर्म भी बोलते हैं। तो अमेजन प्राइम वीडियो की एक एग्जीक्यूटिव है, उनका नाम यहाँ पे आगे आपको पता लग जाएगा, ठीक है, उन अपर्णा पुरोहित इनका नाम है। तो ये जो, अ, एग्जीक्यूटिव प्राइम जो एग्जीक्यूटिव हैं इनके द्वारा एक एंटिसिपेटरी बेल यहाँ पे इसके लिए याचिका दी गई है, तो उसके पर जो रूटीन हियरिंग है उसको कन्वर्ट करने की यहाँ पे कोशिश की है सुप्रीम कोर्ट ने। और कोशिश किस में की है वो देखो, यहाँ पे कन्वर्ट के साथ इनटू दे रखा है, कन्वर्ट करने की बात की है, चुना है सुप्रीम कोर्ट ने एक मार्ग कि ये इस एंटिसिपेटरी बेल के लिए दी गई याचिका पर जो रूटीन एक हियरिंग चल रही है उसको कन्वर्ट कर दिया जाए, किसमें, एन ओकेजन, एक ऐसे अवसर में, to call for, call for का मतलब होता है डिमांड, लिख लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है ये कॉल फॉर, कॉल फॉर का मतलब है डिमांड। क्या कर दिया जाए कि एक ओकेजन में कन्वर्ट कर दिया जाए, और ओकेजन कैसा, अवसर कैसा, डिमांड करने का, डिमांड किसकी, tightening the regulatory norms. Regulatory norms कोई भी नियम जो कि किसी चीज को रेगुलेट करते हैं, किसी चीज को नियमों में बांधने वाली चीजें होती हैं उसको रेगुलेटरी नॉर्म्स बोलते हैं। टाइटनिंग का मतलब सख्त करना, स्ट्रिक्ट करना, ठीक है, for over the top streaming services in the country. और ये किसके लिए कह रखा है, over the top, over the top O T T, इसकी फुल फॉर्म है over the top streaming services, जो वीडियो स्ट्रीमिंग प्रोवाइड करती है, जो भी सर्विसेज हैं, चाहे मैंने नाम बताया अमेजन प्राइम का, चाहे नेटफ्लिक्स हो या फिर हॉटस्टार हो, ये सब इन द कंट्री, देश में। बात समझ में आ रही है। अब देखो ओ टी टी इसको इसलिए बोला जाता है क्योंकि इसमें ना तो केबल की जरूरत पड़ती है, ना सैटेलाइट की जरूरत पड़ती है, केवल इंटरनेट के माध्यम से ही आपको वीडियो मिल जाता है, वरना केबल टीवी के माध्यम से केबल लगाना पड़ता है, ठीक है, सैटेलाइट टेलीविजन होना चाहिए, बहुत सारी और चीज़ें चाहिए। यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है, यहाँ पे तो केवल इंटरनेट के माध्यम से आप वीडियोस देख सकते हैं, तो इनको ही ओ टी टी प्लेटफॉर्म्स कहा जाता है। इसकी फुल फॉर्म होती है ओवर द टॉप, ठीक। यहाँ तक की बातें का फिर से देखो, देखो सीखने को बहुत कुछ है इस एक छोटे से पैराग्राफ में ही। सो, मैं थोड़ा सा यहाँ पे बता देता हूँ क्या क्या चीज़ें सीख सकते हो अगर खुद से पढ़ते हो आप एडिटोरियल या अखबार, तो कैसे पढ़ना चाहिए। कॉल फॉर का मतलब डिमांड होता है, एक बात। एंटिसिपेटरी बेल का मतलब एडवांस अग्रिम जमानत होती है, इसके अंदर गिरफ्तारी से पहले ही याचिका दायर कर दी जाती है, अर्जी लगा दी जाती है कि जमानत दे दी जाए, उसको एंटिसिपेटरी बेल बोलते हैं, ठीक है। अब इट सब्जेक्ट था, इसकी वर्ब is है, सुप्रीम कोर्ट सब्जेक्ट था, उसकी वर्ब चोज है, चोज है वो चोज की सेकेंड फॉर्म है। इज है वो लिंकिंग वर्ब है, मैटर यहाँ पे नाउन है क्योंकि डिटर्मिनर लगा हुआ है, ऑफ प्रीपोजिशन है, concern यहाँ पे इसका ऑब्जेक्ट है, ये यहाँ पे नाउन है, ठीक है। प्रीपोजिशन अपना ऑब्जेक्ट लेकर आता है, ऑब्जेक्ट नाउन या प्रोनाउन होते हैं, तो ये यहाँ पे नाउन है। That conjunction हो गया, तो ये एक चिंता का विषय है। That conjunction की कि सुप्रीम कोर्ट ने चुना, क्या चुना, टू कन्वर्ट, बदलना, कन्वर्ट करना। क्या कन्वर्ट करना कि रूटीन हियरिंग जो चल रही है पिटीशन पर, और पिटीशन किसने दायर की है, पिटीशन दायर की है अमेजन प्राइम वीडियो की एग्जीक्यूटिव ने, एक एंटिसिपेटरी बेल की पिटीशन लगाए रखी है, उसको कन्वर्ट करना चाहा है सुप्रीम कोर्ट ने किसमें, एक ऐसे अवसर के रूप में कि ये एक डिमांड हो सकती है, ऐसे अवसर के रूप में to call for tightening the regulatory norms. यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट चाहता है कि रेगुलेटरी नॉर्म्स को और अधिक सख्त बनाया जाए, और रेगुलेटरी नॉर्म्स किसके लिए, जो भी ओवर द टॉप या ओटीटी प्लेटफॉर्म चल रहे हैं, सर्विसेज चल रही है देश में, उसके लिए।
आगे अगर बात करें पार्ट्स ऑफ स्पीच की, सुप्रीम कोर्ट सब्जेक्ट था, चोज इसकी वर्ब थी, टू कन्वर्ट इन्फिनिटिव है, ए यहाँ पे डिटर्मिनर है, रूटीन यहाँ पे नाउन है, रूटीन हियरिंग पूरा ही कंपाउंड नाउन कहलाएगा। On a petition, on a petition के अंदर ऑन प्रेपोजिशन है, ये इसका ऑब्जेक्ट अ पिटीशन है, पिटीशन नाउन है, ए डिटर्मिनर है, फॉर प्रेपोजिशन है, एंटिसिपेटरी बेल जो है ये पूरा नाउन कहलाएगा। फ्रॉम एन, अब ऐसे एंटिसिपेटरी एडजेक्टिव है, ठीक है, और फिर फ्रॉम प्रेपोजिशन है, एन डिटर्मिनर है, एग्जीक्यूटिव यहाँ पे नाउन है, ऑफ प्रेपोजिशन है, दैट डिटर्मिनर है, अमेजन प्राइम वीडियो ये पूरा नाउन है, नाम है किसी का प्रॉपर नाउन है। इन टू प्रेपोजिशन हो गया, एन डिटर्मिनर है, ओकेजन नाउन है, टू कॉल फॉर ये आपका इन्फिनिटिव बन रहा है। टाइटेनिंग ये यहाँ पे इस फोर का ऑब्जेक्ट है, ठीक है, और टाइटेनिंग यहाँ पे नाउन का काम करेगा। The regulatory norms, regulatory adjective है, नॉर्म्स यहाँ पे नाउन है, the determiner है, फॉर प्रेपोजिशन है, और प्रेपोजिशन है, दैट और दैट ओवर द टॉप ये पूरा वैसे एक नाम दे रखा है ओटीटी प्लेटफॉर्म्स के लिए। स्ट्रीमिंग सर्विसेज ये भी नाउन है, और in the country in preposition the determiner और ये नाउन, ये इनका ऑब्जेक्ट द कंट्री। तो इस प्रकार से बहुत सारी चीजें आप सीख सकते हो, लेकिन सुनना ध्यान से, आप इस तरह की Grammar से केवल पढ़ाना सीख सकते हो। If you really want to become a teacher, if you really want to become a trainer, then only you should, uh, adopt this प्रकार, this, uh, this type of strategy, right? अगर आप लोग ऐसा नहीं चाहते हैं, if you, uh, if you just want to get high score in examination, if you want to enhance your understanding, then what you should do, आपको इतना सा काम करना है कि स्कीमिंग का सहारा लीजिए। स्कीमिंग होती है एक, बैंकिंग एस्पिरेंट्स इसको अच्छे से समझते हैं, आपको पढ़ते चलना है, ट्रांसलेशन बस आपको समझ में आना चाहिए। आप इंग्लिश को पढ़ें, इंग्लिश में ही समझें, वो एक बहुत ही बेहतरीन तरीका है और उस माध्यम से ही आपका स्कोर हाई हो सकता है। जो तरीका मैं बता रहा हूं वो तरीका उन लोगों के लिए है जो बड़े गहराई से समझना चाहते हैं, वो उन लोगों के लिए है जो पढ़ाना सीखना चाहते हैं, जो कि किसी और को समझाना चाहते हैं कोई चीज़ को। उस चीज़ को समझने के लिए आप ये अप्रोच अपनाएं। अदरवाइज अगर आपका उद्देश्य केवल हाई स्कोर करना है एग्जाम में, अगर आपका उद्देश्य इतना सा है कि भाई मेरे को अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो जाए, मेरे को पढ़ा हुआ समझ में आ जाए, तो मानिएगा इस चीज़ को, आपको इतना सा काम करना है कि पैराग्राफ को पढ़ते चलिए, स्कीमिंग करिए, ज़्यादा गहराई में ना जाएं, वर्ड्स जो हैं नए मिलते हैं उनको एक नोटबुक में नोट करते जाएं और अगले एडिटोरियल से पहले उन वर्ड्स को रिवाइज करके बैठें, तब जाके आपको अखबार पढ़ना बहुत आसानी से आ जाएगा। ठीक है, अब उद्देश्य अलग-अलग होते हैं, किसी का उद्देश्य कुछ है, किसी का उद्देश्य कुछ है। इस सेशन को देखने का वो अपने हिसाब से इस अखबार को पढ़ना सीखें, लेकिन अलग-अलग फॉर्मेट में अलग-अलग चीज़ें ही फिट बैठेंगी। एक ही चीज़ से एक ही तरीके से आप सबके लिए नहीं कर सकते चीज़ें। ठीक है, अगर आप स्टूडेंट हैं तो मैं कहूँगा कि आप बस स्कीमिंग के जरिए सीखें। अगर आप टीचर हैं तो फिर मैं कहूँगा कि हाँ मैं बता रहा हूँ वैसे वैसे आप सीखते चलें। चलो मैं, मेरे दोनों अप्रोच रहेंगी और इस तरीके से आप अखबार पढ़ना बहुत आसानी से सीख सकते हैं। आगे देखो भाई, अपर्णा पुरोहित, अपर्णा पुरोहित प्रॉपर नाउन हो गया और ये सब्जेक्ट है क्योंकि मैंने इसको अंडरलाइन किया है, रेड कलर में हाईलाइट किया हुआ है, इसका ऑब्जेक्ट, इसका वर्ब हम देखेंगे।
अब ये कौन है, इसका कॉमा लगा के नाउन इन एपोजिशन होता है ये। जब आप किसी भी नाम के साथ में कॉमा लगाते हैं, एक और नाउन रखते हैं, तो उसे नाउन इन एपोजिशन कहा जाता है, क्योंकि आप एक नाउन के नज़दीक दूसरा नाउन को रखते हैं और इस एक ऐसी कंडीशन में उससे पहले द भी लगता है, ठीक है। लेकिन खैर यहाँ पे द नहीं लगा क्योंकि इंडिया कमर्शियल हेड दे रखा है, सीधा अगर हेड हो जाता इंडिया दे रखा है इसलिए द नहीं लगा, वरना तो यहाँ पे the head of the content ऐसा बनता ही है, ठीक है। नाउन इन एपोजिशन को डेफिनेट करने के लिए द का प्रयोग हम करते हैं। तो अपर्णा पुरोहित जो कौन है, इंडिया कमर्शियल हेड है कंटेंट स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म की, ठीक है, ये इनका परिचय हो गया। फिर से आज अपर्णा पुरोहित सब्जेक्ट है, इसकी वर्ब सॉर्ट है, सॉर्ट सीक की सेकंड फॉर्म है, ठीक है। सीक का चाहना, तलाशना, डिमांड करना, ये सब मीनिंग होते हैं। अपर्णा पुरोहित ने क्या चाहा, एडवांस बेल, वही एंटिसिपेटरी बेल के लिए है। इन्होंने अग्रिम जमानत चाही after the Allahabad high court. कब? इलाहाबाद हाई कोर्ट ने जब मना कर दिया था, डिनाई कर दिया था, डिनाई का इनकार करना। अब इलाहाबाद हाई कोर्ट सब्जेक्ट हो गया, डिनाई उसकी वर्ब हो गई। हर, हर यहाँ पे अपर्णा पुरोहित के लिए आ गया, उनको इनकार कर दिया द रिलीफ, इस रिलीफ से, ठीक है, रिलीफ देने से इनकार कर दिया विद अ स्वीपिंग डिक्लेरेशन, और उसमें इलाहाबाद हाई कोर्ट ने एक डिक्लेरेशन किया और वो स्वीपिंग डिक्लेरेशन किया। स्वीपिंग का यहाँ पे यूँ कह सकते हो अननेसेसरी, इसका मतलब है अनावश्यक एक घोषणा करके। स्वीपिंग डिक्लेरेशन का मतलब है अनावश्यक घोषणा। स्वीपिंग का देखो मतलब ब्लैंकेट भी होता है, ब्लैंकेट मतलब पूर्ण, कॉम्प्रिहेंसिव कह सकते हो, वाइड रेंजिंग कह सकते हो, वाइड कह सकते हो, व्यापक कह सकते हो, एक्सटेंसिव कह सकते हो। लेकिन यहाँ पे स्वीपिंग डिक्लेरेशन जो है, इस स्वीपिंग का मतलब अननेसेसरी, अनावश्यक, ठीक है, जिसकी जरूरत नहीं थी लेकिन आपने मतलब ऐसे घोषित कर दिया, उसको बोलते हैं स्वीपिंग डिक्लेरेशन। तो यहाँ पे एक स्वीपिंग डिक्लेरेशन के साथ में इनकार कर दिया अपर्णा पुरोहित को दैट सम ऑफेंडिंग सीन्स, क्या दैट की सम ऑफेंडिंग सीन्स, ऑफेंडिंग का मतलब क्या है, ऑफेंडिंग का मतलब है अनसेटलिंग या फिर <clears throat> अनोइंग कह सकते हो, या फिर अनप्लीजेंट कह सकते हो, या फिर हर्टिंग कह सकते हो, ठीक है, मतलब हर्ट करने वाले कह दो, एक प्रकार से आहत करने वाले कुछ सीन्स दिए गए थे ऑन अ न्यू सीरीज। एक नई वेब सीरीज यहाँ पे इस प्लेटफॉर्म पर लॉन्च हुई थी, उसमें कुछ हर्ट करने वाले, आहत करने वाले ऑफेंडिंग सीन्स थे। नाउ डिलीटेड, अब उनको डिलीट कर दिया गया है। कॉन्स्टिट्यूटेड, कॉन्स्टिट्यूट दे रखा है, वो इसकी वर्ब है, ये जो सीन्स थे उसमें शामिल था। कॉन्स्टिट्यूट का मतलब होता है कंप्राइज करना, शामिल करना, उसमें शामिल थे क्या, पनिशेबल ऑफेंसेज। क्या चीज शामिल थी, ऐसे अपराध जो कि पनिशेबल हैं, जो दंडनीय हैं। पनिशेबल पनिश करने योग्य, ऑफेंसेस का अपराध, पनिशेबल एडजेक्टिव है, ऑफेंसेस नाउन है। तो अपर्णा पुरोहित इसका सब्जेक्ट था, इसकी वर्ब थी sought. Allahabad high court subject था, डिनाइड इसकी वर्ब थी, ठीक है। सम ऑफेंडिंग सीन सब्जेक्ट था, कॉन्स्टिट्यूटेड इसकी वर्ब है। स्वीपिंग डिक्लेरेशन का मतलब अनावश्यक डिक्लेरेशन मान लीजिए यहाँ पे, ठीक है। आपने कुछ मतलब सोचा नहीं, समझा नहीं, वैसे ही आपने कुछ बोल दिया, उसको बोलते हैं अनुचित या अनावश्यक, अननेसेसरी भी कह सकते हो, इम्प्रॉपर भी कह सकते हो, ठीक।
अच्छा जी, आगे देखो इसमें, इसमें वैसे अगर देखना चाहें तो ये तो इसका नाउन एंड अपोजिशन का केस था, अपर्णा पुरोहित का परिचय दिया है। फिर सॉर्ट इसकी वर्ब थी, एडवांस बेल इसका ऑब्जेक्ट है, आफ्टर प्रेपोजिशन है, the Allahabad high court subject था, डिनाई इसकी वर्ब है, हर यहाँ पे अपर्णा पुरोहित का के लिए ऑब्जेक्ट दे रखा है, ठीक है, ये प्रोनाउन दे दिया उनके लिए। और द रिलीफ, रिलीफ यहाँ पे नाउन है क्योंकि द लगा हुआ है, विद प्रेपोजिशन है तो इसका ऑब्जेक्ट यहाँ पे डिक्लेरेशन है, स्वीपिंग एडजेक्टिव का काम करेगा, that conjunction है। सम ऑफेंडिंग सीन्स में सम डिटर्मिनर है, ऑफेंडिंग एडजेक्टिव है, सीन्स नाउन है, ऑन प्रेपोजिशन है, ये इसका ऑब्जेक्ट है। सीरीज यहाँ पे नाउन होगा, सीरीज एक ऐसी नाउन है जिसका प्लूरल भी सीरीज रहता है, सिंगुलर भी सीरीज रहता है, न्यू इसका एडजेक्टिव है। Now deleted, now adverb of time है, डिलीटेड यहाँ पे एडजेक्टिव है, जिन सीन्स को डिलीट कर दिया गया है, ठीक है। अब कॉन्स्टिट्यूटेड यहाँ पे इसकी वर्ब हो गई, पनिशेबल एडजेक्टिव और ये नाउन, ठीक है। बहुत कुछ सीखने को हो सकता है, एक एक वर्ड से हम बहुत कुछ सीख सकते हैं। खैर आगे बढ़ते हैं। अक्यूज्ड ऑफ, अक्यूज्ड के साथ में ऑफ लगता है, अक्यूज्ड ऑफ का मतलब होता है आरोपी होना, अक्यूज्ड में ऑफ लगेगा। हर्टिंग, हर्टिंग इसलिए क्योंकि ऑफ लग गया प्रिपरेशन तो आईएनजी लग गया। अभी आरोपी है किस चीज की, कि इन्होंने हर्ट किया किस चीज को, रिलीजियस सेंटिमेंट्स, धार्मिक भावनाओं को। सेंटिमेंट्स का मतलब इमोशंस होता है, रिलीजियस का धार्मिक, रिलीजियस एडजेक्टिव है क्योंकि ओ यू एस दे रखा है। जिन वर्ड्स के साथ में ओ यू एस हो वो एडजेक्टिव आप मान सकते हो, ठीक है। तो आ, ये आरोपी हैं किसके, भाव, धार्मिक भावनाओं का आहत किया है, कैसे, by streaming the, by allowing, allow करके, अलाउ करने के द्वारा, बाय प्रिपरेशन हो गया, अलाउइंग इसकी ऑब्जेक्ट हो गया। और जब किसी वर्ब को ऑब्जेक्ट बनाओगे इसका मतलब वर्ब को कन्वर्ट करते हो नाउन में, और वर्ब को नाउन बनाने का तरीका होता है आईएनजी लगा दीजिए। अलाउ करके क्या, द स्ट्रीमिंग ऑफ तांडव, तांडव की स्ट्रीमिंग करके, तांडव आपने वेब सीरीज अगर देखी हो तो ये उसकी स्ट्रीमिंग को अलाउ करके इन्होंने धार्मिक भावनाओं को आहत किया है। इस प्रकार से ये अक्यूज्ड हैं इसकी, ये आरोपी हैं इस चीज की। तो इस प्रकार से मिज पुरोहित ने क्या किया, मिज पुरोहित जब भी कोई सेलिब्रिटी का नाम, सेलिब्रिटी का मतलब जो भी नाम मैगजीन में आ रहा है, अखबार में आ रहा है, टीवी चैनल पर आप सुन रहे हो, तो ऐसे किसी कंडीशन में किसी भी महिला का नाम आता है तो उससे पहले मिज का प्रयोग करते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से मिज पुरोहित ने डिड गेट प्रोटेक्शन, ये डिड जो है ये वर्ब से पहले आ रहा है, ठीक है। जब डू डज और डिड को मैन वर्ब से पहले लगाते हो तो इसका मतलब ये इंफेसाइज करने के लिए आता है, ये इंफेसिस डालने के लिए इसका यूज करते हैं। ऐसे कंडीशन में ये कहना चाहता है कि मिज पुरोहित ने प्रोटेक्शन तो प्राप्त कर लिया था, ठीक है, मिज पुरोहित को प्रोटेक्शन तो मिल गया था फ्रॉम अरेस्ट, गिरफ्तारी से, ठीक है, ये सुरक्षित तो हो गई थी गिरफ्तारी से, प्रोटेक्शन के साथ में देखो फ्रॉम है, ठीक है, बचाव करने के लिए प्रोटेक्शन में, एस्केप में, ठीक, और बार में, डी बार में, मतलब बचाने के लिए, रोकने के लिए, इन सब के लिए फ्रॉम लगता है, ध्यान रखिए। तो मिस पुरोहित को प्रोटेक्शन मिल गया था अरेस्ट से, बट व्हाट इज डिसकंसर्टिंग, लेकिन क्या चीज है जो डिसकंसर्टिंग है? डिसकंसर्टिंग का मतलब अनसेटलिंग कह दीजिए, डिसकंसर्टिंग का मतलब है अनसेटलिंग, मतलब एक प्रकार से ये जो मैंने यहां अनसेटलिंग कर दिया इसको हटा देना भाई, है ना, ये मैंने गलती कर दिया, इसको अनोइंग और ऐसे रखो। ये जो है अनसेटलिंग ये यहां फिट बैठेगा। डिसकंसर्टिंग, डिसकंसर्टिंग का मतलब होता है अनसेटलिंग, मतलब परेशान करने वाला, डिसकंसर्टिंग का मतलब बेचैन कर देने वाला, ठीक, तो यहां अनसेटलिंग कर दीजिएगा।
लेकिन क्या वो चीज है जो बेचैन करने वाली है, वो ये है is that. अब ये व्हाट को देखकर इज है और ये व्हाट इज डिस्कंसर्टिंग इस पूरे को देखकर इज है, ठीक है, ये इस क्लोज के लिए है। क्या चीज डिस्कंसर्टिंग है, वो ये है कि court went through, went through go through की सेकंड फॉर्म हो गई और वेंट थ्रू का मतलब एग्जामिन करना है कि कोर्ट ने एग्जामिन किया द रिसेंटली नोटिफाइड रूल्स, किनको, उन रूल्स को जो हाल ही में नोटिफाई किए गए, अधिसूचित किए गए, जिन रूल्स के बारे में बताया गया। फॉर डिजिटल मीडिया रूल्स किसके लिए थे, डिजिटल मीडिया और इंटरमीडियरीज के लिए। इंटरमीडिएट मतलब बिचौलिए जो होते हैं जो कि आपको सर्विसेज प्रोवाइड करवाते हैं। भाई किसी ने वेब सीरीज बनाई, हमारे तक पहुंची और किस माध्यम से ये वेब सीरीज यहाँ पे पहुंच रही है, वो हो गए इंटरमीडियरीज, ठीक। तो इंटरमीडियरीज के लिए जो रूल बनाए एंड ऑब्जर्व्ड, और ये पाया, ऑब्जर्व का मतलब यहाँ पे इन चीजों को यहाँ पे फाइंड आउट किया, that these कि इनमें lacked power, lacked teeth, teeth का मतलब पावर, कि इन जो ये रूल्स थे, ये जो रिसेंटली नोटिफाइड रूल्स थे, इनमें पावर की कमी थी, ये इतने पावरफुल रूल्स नहीं थे। टीथ का मतलब यहाँ दांत नहीं है, पावरफुल के लिए यूज किया गया है, और लैक्ड है इसका मतलब कमी होना है। एक बार इसके पीछे की Grammar की बात करें तो मिस पुरोहित सब्जेक्ट था, did get इसकी वर्ब है, what subject है, इज इसकी वर्ब है, what is disconcerting पूरा क्लोज सब्जेक्ट है, फिर इज इसकी वर्ब है, कोर्ट सब्जेक्ट है, वेंट थ्रू वर्ब है, these subject है, लैक्ड वर्ब है। डिस्कंसर्टिंग का अनसेटलिंग होता है, बेचैन कर देने वाला होता है, ठीक है, परेशान कर देने वाला। और बाकी तो इसमें वर्ड टीथ था, टीथ का मतलब पावर है। अक्यूज्ड के साथ में ऑफ लगाते हैं, ये जरूर से ध्यान रखें, और जहां जहां प्रेपोजिशन है उसके बाद में आईएनजी लगाते हैं, वर्ब की जरूरत पड़े तो ये ध्यान रखिए। आगे देखो, इट इज क्वाइट अनयूजुअल, ये बिल्कुल असामान्य सी बात है। क्वाइट है वो एडवर्ब है, अनयूजुअल है वो एडजेक्टिव है, इज यहाँ पे लिंकिंग वर्ब है, इट यहाँ पे प्रोनाउन है, it subject है इसका, ये इसकी लिंकिंग वर्ब है, और लिंकिंग वर्ब अपने बाद में कॉम्प्लीमेंट लेती है, कॉम्प्लीमेंट लेती है तो मान के चलें कि कॉम्प्लीमेंट नाउन, प्रोनाउन या एडजेक्टिव हो सकता है, इसके अलावा कोई कॉम्प्लीमेंट हो नहीं सकता। तो ये यहाँ पे एडजेक्टिव है, और एडजेक्टिव को मॉडिफाई करने के लिए एडवर्ब चाहिए होता है, इसलिए क्वाइट यहाँ पे एडवर्ब है, ठीक है। तो ये बिल्कुल असामान्य सी बात है। And in fact gratuitous, and in fact और वास्तव में ये क्या है, ग्रेट्यूटस है। अब ग्रेट्यूटस क्या चीज है, पहली बात तो आप इसका पार्ट ऑफ स्पीच समझ लें। पार्ट ऑफ स्पीच जो है ओ यू एस दे रखा है, इसका मतलब ये क्या है, एडजेक्टिव। अच्छा, मैं कहूंगा आपको इसके लिए कि आप इसका खुद से गैस करें कि क्या हो सकता है सेंटेंस पढ़कर। कई बार ऐसा होगा कि वर्ड का मीनिंग एग्जैक्टली नहीं पता होगा, तब भी आपको पता होना चाहिए उस मीनिंग का कैसे निकाल सकते हैं। वो पढ़ो देखो सेंटेंस पता लग जाएगा आपको। इट इज क्वाइट अनयूजुअल, ये बिल्कुल असामान्य सी बात है और वास्तव में कुछ ऐसा भी है। पहली चीज कि ये जो ग्रेटिट्यूस है, जैसे यहाँ पे असामान्य सी बात दे रखी है और एंड के बाद दे रखा है, तो ये तो ये एडजेक्टिव हुआ, ये भी एडजेक्टिव हुआ, क्योंकि एंड अपने दोनों और चीजों को सेम लेता है। अब जैसे ये असामान्य है वैसा ही कुछ ना कुछ ऐसा ही प्रकृति का वर्ड ये होगा।
That a constitutional court, क्या चीज कि एक कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट है, एक कोई भी संवैधानिक कोर्ट है, should push for more stringent rules, उसको वो कोर्ट जो है, वो संवैधानिक कोर्ट जो है वो पुश फॉर, पुश फॉर का मतलब है वो मतलब डिमांड करे, पुश का मतलब धकेलना, फॉर का मतलब के लिए, किसी चीज के लिए अगर पुश करता है, है ना, मतलब किसी चीज की डिमांड कर रहा है, कॉल फॉर का ही सिनोनिम मान लो ये। मोर स्ट्रिंजेंट रूल्स, स्ट्रिंजेंट का मतलब क्या हो गया, स्ट्रिंजेंट का मतलब हो गया सख्त, सख्त मतलब स्ट्रिक्ट को बोलते हैं, ये काफी बार आ चुका है। रूल्स है वो नाउन है। आफ्टर फाइंडिंग, आफ्टर प्रिपरेशन हो गया तो आईएनजी आ गया। क्या करने के बाद, फाइंड करने के बाद, क्या फाइंड करने के बाद, दैट ये जो रूल है द इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, अब ये ब्रैकेट में दे रखा है guidelines for intermediaries and digital media ethics code rules, तो ये यहाँ पे हो गया रूल। अब ये इस इतने बड़े, अ, सब्जेक्ट में भी ये यहाँ पे क्या बन रहा है, ये इसका मतलब ये एक रूल्स ही पढ़ लो, ये जो रूल्स हैं 2021 के, ये पूरा सब्जेक्ट है। डिड नॉट प्रोवाइड फॉर, इसने प्रोवाइड नहीं किया, इसने क्या नहीं किया, प्रोवाइड नहीं किया, क्या provide for punishment and fine, punishment का मतलब सजा और फाइन का मतलब क्या हो गया, जुर्माना। ठीक है, अब एक बार फिर से देखो इसको, यहां से यहां तक की बातों के अंदर हमने क्या पढ़ा, हम ना उस वर्ड पे आएंगे ग्रेचुइटस पे, एक बार सुनो, अगर आप पूरा देख लोगे इसको तो समझ में आ ही जाएगा, कोई इतनी बड़ी बात नहीं, नहीं इसके अंदर। इट है वो सब्जेक्ट है, इज इसकी वर्ब है, एक बात। फिर अ कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट सब्जेक्ट है, जो भी रेड कलर अंडरलाइन पार्ट है वो सब्जेक्ट है। फिर इसकी वर्ब दे रखी है आपको शुड पुश, है ना, should push for, push for यहाँ पे फ्रेजल वर्ब है, ये इसकी, ये इसका वर्ब हो गई। फिर ये जो रूल है ये सब्जेक्ट है और डिड नॉट प्रोवाइड फॉर ये इसका क्या हो गया, इसकी वर्ब है। डिड के साथ वर्ब की वी जीरो फॉर्म आती है, ठीक है, ये ध्यान रखना है। बाकी देखोगे तो मैंने बताया एक बात यहाँ पे काम की, वो नोट करनी है आपको कि लिंकिंग वर्ब अपने बाद में कॉम्प्लीमेंट लेता है, कॉम्प्लीमेंट नाउन, प्रोनाउन या एडजेक्टिव होता है, एडवर्ब नहीं होता है। फिर आप पूछोगे सर ये एडवर्ब कैसे आ गया क्वाइट, क्योंकि नाउन को अब ये एडजेक्टिव को मॉडिफाई करना था इसलिए, ठीक है। तो फिर देखो इट इज क्वाइट अनयूजुअल कि ये बिल्कुल असामान्य सी बात है, एंड इनफैक्ट और वास्तव में क्या चीज है, वास्तव में ये ग्रेचुटस है। अब आपको ये बताना है कि भाई ग्रेचुटस का मतलब क्या होता है, ठीक है ना। आपको बताना है कि ग्रेचुटस जो वर्ड है इसका मीनिंग क्या है। अब जैसे मैंने कहा कि ये जो चीज दे रखी है इस जैसे ही इसका मीनिंग निकलेगा, जैसे ये है वैसे ही इसका मीनिंग निकलेगा। यहाँ असामान्य है तो ये जो असामान्य सी बात है ऐसा ही वर्ड का मीनिंग, तो ये है अनुचित, ये है इम्प्रॉपर, ठीक है। जो अनुचित चीज है उसको बोलते हैं, अ, अनयूजुअल, मतलब ग्रेचुटस, दोनों सेम प्रकृति के वर्ड आएंगे क्योंकि एंड पैरेललिज्म के कॉन्सेप्ट को फॉलो करता है। तो ये बिल्कुल असामान्य सी बात है और वास्तव में क्या है, वास्तव में ये ग्रेचुटस है, ये अनुचित है। क्या, दैट ए कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट, कि कोई भी कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट है, कोई भी, अ, संवैधानिक कोर्ट है, वो ऐसे कुछ स्ट्रिक्ट रूल्स को मतलब के लिए डिमांड करे, पुश फॉर का डिमांड करना कि कोई भी कोर्ट, मतलब ये अनुचित है, ये असामान्य है कि कोई भी संवैधानिक कोर्ट जो है वो ऐसे किसी स्ट्रिक्ट रूल्स के लिए डिमांड करे आफ्टर फाइंडिंग that, ये पाने के बाद, क्या पाने के बाद कि ये जो रूल्स थे 2021 वाले, इसमें पनिशमेंट और फाइन का प्रावधान नहीं है, इसमें ना जुर्माने की बात की गई है ना सजा की बात की गई है, तो इसलिए इन्होंने ऐसा इसके लिए कह दिया कि स्ट्रिंजेंट रूल्स चाहिए। तो ये एक असामान्य सी बात है और अनुचित बात है। बात समझ में आ गई, ठीक है। आगे देखो, the court's very approach, court की जो ये अप्रोच है, वेरी अप्रोच क्यों लगाया? देखो वेरी जो शब्द है ये इंफेसाइज कर रहा है, ये जो वेरी है ये इंफेसाइज कर रहा है, मतलब जोर डाल रहा है। यही जो अप्रोच है कोर्ट की, कौन सी अप्रोच जो अभी अप्रोच अपनाई है, ये जो कहा है ना कि स्ट्रिक्ट रूल्स की डिमांड कर रहा है कोर्ट, तो यही जो अप्रोच है कोर्ट की, ये वे आउट ऑफ लाइन है। वे जहां पे जोड़ते हैं इसका थोड़ा सा इंटेंसिफाई करते हैं, जैसे आ, वे लगा दिया आपने तो it is a way good performance, ये कह दिया मैंने, तो इसका मतलब बहुत ज्यादा अच्छी परफॉर्मेंस है। वैसे ही ये way out of line, out of line का मतलब हो गया जो कि इररेलेवेंट है, असंगत है, उसको बोलते हैं आउट ऑफ लाइन। तो ये जो अप्रोच है ये असंगत अप्रोच और बहुत ज्यादा असंगत है, मतलब लीक से हटकर है, ये मतलब एक तर्कसंगत बात ही नहीं है, इलॉजिकल है, ठीक है। द न्यू रूल्स, अब सब्जेक्ट हो गया ये अप्रोच, ये इसकी वर्ब हो गई, ठीक। जो नए रूल्स हैं आर एसेंशियली, वो आवश्यक रूप से रेस्ट्रिक्शंस, वो नए रूल्स क्या हैं, वो रेस्ट्रिक्शंस हैं, वो प्रतिबंध हैं, किस पर, on free speech, free speech and expression through digital media. Free speech का मतलब कि आप कुछ भी बोलने के लिए आजाद हैं, अभिव्यक्ति की आजादी आपको है, एक्सप्रेशन की आपको आजादी है, किस माध्यम से, डिजिटल मीडिया के माध्यम से, ठीक है। तो ये जो नए रूल्स हैं वो आवश्यक रूप से इसेंशियल तरीके से, अब हालांकि यहाँ पे रेस्ट्रिक्शंस दे रखा है नाउन और ये एसेंशियली दे रखा है आपको एडवर्ब, लेकिन यहाँ पे ये एडजेक्टिव का काम करना चाहिए था, आर इसेंशियल रेस्ट्रिक्शंस ऐसे होना चाहिए, लेकिन इसने क्या किया, इंफेसाइज करने के लिए इसेंशियली यूज किया कि आवश्यक रूप से, ये मतलब बहुत ही नेसेसरी रूप से ये रेस्ट्रिक्शंस हैं, ठीक है, ऐसे इसको इंफेसाइज करने के लिए यूज इसने किया। तो नए रूल्स जो हैं वो आवश्यक रूप से रेस्ट्रिक्शंस हैं, किस पर रेस्ट्रिक्शंस हैं, फ्री स्पीच और एक्सप्रेशन पर, डिजिटल मीडिया के माध्यम से हम कुछ भी बोलना चाहते हैं, कुछ भी हम अभिव्यक्त करना चाहते हैं, तो उस पर ये प्रतिबंध है, ये कहना चाहता है। न्यू रूल सब्जेक्ट हो गया, आर इसकी वर्ब हो गई। कोर्ट्स जनरली एग्जामिन, कोर्ट्स जो हैं वो जनरली, जनरली क्या होता है, जनरली एक एडवर्ब हो गया, ठीक है। एग्जामिन, एग्जामिन का मतलब क्या होता है, एग्जामिन का मतलब है जांचना, जिसके लिए गो थ्रू एक हमने फ्रेजल वर्ब यूज की थी आज। तो कोर्ट्स सामान्यतया जांचते हैं क्या, द वैलिडिटी, वैलिडिटी मतलब वैधता ऑफ सच कर्ब्स। अब कर्ब्स मैंने पढ़ाया है, सोचो देखिए कर्ब्स का मतलब क्या है, ये मैंने पढ़ाया है पहले के आर्टिकल्स में। तो कोर्ट्स जनरली एग्जामिन, कोर्ट्स जो हैं वो सामान्यतया एग्जामिन करते हैं क्या, ऐसे किसी भी कर्ब्स की वैलिडिटी को, कि ये जो कर्ब्स लगाए गए हैं, कर्ब्स क्या, ये जो रेस्ट्रिक्शंस लगाए गए हैं, ठीक है, ये जो रेस्ट्रिक्शंस लगाए गए हैं, क्या ये रेस्ट्रिक्शंस की वैलिडिटी है, क्या ये वैध हैं ऑन फ्री स्पीच, जो आप फ्री स्पीच पर रेस्ट्रिक्शन लगा रहे हो, जब व्यक्ति की आपको आजादी है उस पर रेस्ट्रिक्शन लगा रहे हो, क्या ये वैध हैं? कोर्ट्स को, कोर्ट्स ये जनरली एग्जामिन करते हैं और डिसाइड करते हैं अब एंड के पहले एग्जामिन था, एंड के बाद डिसाइड है, दोनों तरफ दोनों वर्ब आ गई। और डिसाइड करते हैं वेदर दे आर रीजनेबल, कि क्या ये रीजनेबल है, दे, दे किसके लिए आ रहा है, कर्ब्स के लिए, कि जो प्रतिबंध लगाए गए हैं क्या वो तार्किक हैं, क्या वो उचित हैं, और टू रेस्ट्रिक्टिव, क्या ये ऐसे हैं कि इन पर रेस्ट्रिक्शन लगना चाहिए, प्रतिबंधात्मक है, और टू कहीं पर लगा दिया तो वह आवश्यकता से अधिक का सेंस देगा कि बहुत ज्यादा ये रेस्ट्रिक्टिव है क्या, है ना, ये सोचना चाहिए प्रतिबंध लगाना। इट इज अनयूजुअल, मतलब क्या तो ये रीजनेबल है या फिर और रेस्ट्रिक्टिव है, मतलब कहने का मतलब या तो ये बहुत ही उचित हैं या फिर इनको लगना ही नहीं चाहिए, रेस्ट्रिक्टिव हैं, ये दोनों चीजें है ना। एक ऑप्शन दिया है और से ऑल्टरनेटिव कंजंक्शन है, और इट इज अनयूजुअल, इट को देखकर इज है, ये असामान्य है दैट द एपेक्स कोर्ट के सर्वोच्च न्यायालय, एपेक्स का मतलब सर्वोच्च होता है, शुड सीक, ये इसकी वर्ब है, एपेक्स कोर्ट को देखकर ये इसकी वर्ब है, should seek to go beyond, seek का चाहना, तलाशना, मांगना, कि ये असामान्य सी बात है कि सुप्रीम कोर्ट जो है, सर्वोच्च न्यायालय जो है, वो बाहर जाना चाहे, गो बियॉन्ड के परे जाना चाहे, बियॉन्ड का मतलब के परे, किसके परे, व्हाट द एग्जीक्यूटिव डिस्क्राइब्स, कि जिसे कार्यपालिका डिस्क्राइब करती है एज सॉफ्ट टच मॉनिटरिंग, कि सुप्रीम कोर्ट एक सॉफ्ट टच मॉनिटरिंग होनी चाहिए। सॉफ्ट टच मॉनिटरिंग मतलब ये खुद रेगुलेट करेंगे अपने आप को, खुद का ही मतलब, मतलब रहना चाहिए रेस्ट्रिक्शन, खुद ही सोचें कि ये जो मतलब कंटेंट आप डाल रहे हो, ये कंटेंट है वो मतलब पब्लिश करने योग्य है कि नहीं है, खुद ही रेगुलेट करे, खुद की बॉडी इसको देखे, बाहरी इंटरफेरेंस ना हो। ये सॉफ्ट टच मॉनिटरिंग है कि जिसे एग्जीक्यूटिव या कार्यपालिका है वो डिस्क्राइब करती है सॉफ्ट टच मॉनिटरिंग के रूप में, मतलब हल्का फुल्का एक रहे ऊपर से रेगुलेशन, इतना स्ट्रिक्ट रेगुलेशन ना रहे। And press for inclusion of punishment clauses, और क्या यहां पे जाना चाहिए, एंड शुड सीक आ रहा है यहां पे, ठीक है, क्या इसको ये अनयूजुअल है कि सुप्रीम कोर्ट जो है वो जानना चाहे या फिर यहां पे ये चाहे कि वो एग्जीक्यूटिव डिस्क्राइब करती है सॉफ्ट टच मॉनिटरिंग, उसके परे जाना चाहे कि सॉफ्ट टच मॉनिटरिंग नहीं करेंगे हम तो स्ट्रिक्ट बनाएंगे रूल्स को, और प्रेस फॉर, और प्रेस फॉर दबाव बनाए किसके लिए, इंक्लूजन, समावेशित करने के लिए, शामिल करने के लिए, इंक्लूड करने का प्रोसेस इंक्लूजन है। पनिशमेंट क्लॉजेज, ऐसे क्लॉजेज, क्लॉजेज का मतलब ऐसी धाराएं मान लीजिए, ऐसे मतलब कहें कि अनुच्छेद मान लीजिए जो पनिशमेंट क्लॉजेज हैं जिसमें पनिशमेंट का प्रावधान हो, क्या इनको शामिल करने के लिए सुप्रीम कोर्ट को जाना चाहिए? ये अनयूजुअल सी बात है। फिर समझना बहुत आसान बात है, अगर आप यहां से यहां तक की बात हटा दोगे तो आपको बहुत ही आसानी समझ में आएगा कि ये असामान्य है कि सुप्रीम कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट को, सुप्रीम कोर्ट जा रहा है, सुप्रीम कोर्ट चाह रहा है क्या कि वो इस अप्रोच के परे जाए, अप्रोच ये वाली, ठीक है, और यहां पे दबाव बनाए किसके लिए कि पनिशमेंट क्लॉजेज को शामिल किया जाए रूल्स के अंदर, सजा का प्रावधान भी यहां पे हो। और ये किसके परे की बात कर रहा है, ये बात कर रहा है सॉफ्ट टच मॉनिटरिंग की, और ये यहां पे कौन डिस्क्राइब करता है, एग्जीक्यूटिव डिस्क्राइब करता है, ठीक है।
द कोर्ट सीम्स, कोर्ट ऐसा लगता है, टू बी कंसर्न्ड, कि कोर्ट यहाँ पे चिंतित है, अबाउट ऑब्सिनिटी, किस बारे में? ऑब्सिनिटी, अश्लीलता को बोलते हैं ऑब्सिनिटी, ऑब्सिनिटी के बारे में, एंड अनसेंसर्ड कंटेंट, और किसके बारे में? अनसेंसर्ड कंटेंट के बारे में। अनसेंसर्ड का मतलब जिसको सेंसर बोर्ड ने काट छांट उसमें नहीं की है उसको बोलते हैं, जिसको काटा नहीं गया सीन को, जो अनुपयुक्त है, जो दर्शकों के लिहाज से नहीं होना चाहिए था उस वेब सीरीज में या मूवी में, उसको सेंसर नहीं किया गया है, वो अनसेंसर्ड कंटेंट है, कंटेंट नाउन है, ये इसका एडजेक्टिव है। तो कोर्ट ऐसा लगता है, क्या लगता है कि कंसर्न्ड है किसके बारे में? ऑब्सिनिटी और अनसेंसर्ड कंटेंट के बारे में। ऑन स्ट्रीमिंग सर्विसेज, किस पर? ये जो ओटीटी सर्विसेज हैं इन पर। द ऑस्टेंसिबल रीजन, इसका जो ऊपरी तौर पर कारण नजर आता है, ऑस्टेंसिबल का मतलब एपेरेंट, इसका जो एपेरेंट रीजन है, इसका जो सीमिंग रीजन है, ऊपरी तौर पर जो कारण नजर आता है फॉर इट्स इनकर्सन, किसके बाद, किसके लिए? इसके इनकर्सन के लिए। इनकर्सन का मतलब इनफिल्ट्रेशन, इनकर्सन का मतलब है इनफिल्ट्रेशन, कि जो यहां पे एनक्रोचमेंट को भी बोलते हैं, कि कोर्ट इसके अंदर घुस रहा है, कोर्ट इसमें इंटरफेयर कर रहा है, इंटरवीन कर रहा है, इसके लिए जो कारण नजर आता है इनटू रेगुलेटरी टेरिटरी, टेरिटरी मतलब क्षेत्र, रेगुलेटरी मतलब नियम संबंधी, इस नियम संबंधी क्षेत्र में कोर्ट अपने आप यहाँ पे घुसपैठ कर रहा है, कोर्ट यहाँ अंदर जा रहा है, हस्तक्षेप कर रहा है, तो ऊपरी तौर पर कारण नजर आता है, ठीक है। When there was no challenge, जब कोई चुनौती नहीं थी, देयर से स्टार्ट है तो यहाँ पे नो चैलेंज को देखकर वॉज है, ठीक है, ये इन्वर्जन लगता है। टू द चैलेंज किसके लिए? To the new rules before it, नए रूल्स के लिए, बिफोर it इसके पहले। एक बार फिर समझना, कोर्ट ऐसा लगता है कि चिंतित है किस बारे में? ऑब्सिनिटी और अनसेंसर्ड कंटेंट के बारे में, स्ट्रीमिंग सर्विसेज पर, ठीक। The ostensible reason for its incursion into regulatory territory when there was no challenge to the rules, to the new rules before it, कि यहां पे जो भी कोर्ट का हस्तक्षेप करने का उद्देश्य नजर आ रहा है कि कोर्ट यहां रेगुलेटरी टेरिटरी है, रूल्स के बारे में बात कर रहा है, कोर्ट कह रहा है कि इनके रूल्स को और अधिक सख्त बनाना चाहिए, तो यहां पे कारण क्या नजर आता है? कारण नजर आ रहा है कि कोर्ट यहां पे ऑब्सिनिटी और अनसेंसर्ड कंटेंट के बारे में चिंतित है, ठीक है। When there was no challenge to the new rules before it, क्योंकि पहले जो था ना, इससे पहले कोई भी रूल्स के प्रति कोई भी चैलेंज नहीं था, कोई भी च-, मतलब चैलेंज पेश नहीं किया गया था कि ये रूल्स गलत हैं, इनको स्ट्रिक्ट बनाया जाए, इनको इतना लीनियंट नहीं बनाया जाए, ये सब बातें इसमें की गई है। कोर्ट सब्जेक्ट हो गया, सीम्स इसकी वर्ब है, ऑस्टेंसिबल का एपेरेंट या सीमिंग होता है, ऑस्टेंसिबल एडजेक्टिव है, रीजन इसका नाउन है, इनकर्सन नाउन है क्योंकि इट्स के बाद आ रहा है, इट्स पॉजेसिव एडजेक्टिव है तो नाउन हो गया, इनकर्सन का इन्फिल्ट्रेशन या फिर आप यहाँ पे एनक्रोचमेंट या फिर इसको इनरोड भी कह सकते हो, अतिक्रमण को बोलते हैं, घुसपैठ को बोलते हैं, ठीक है।
और फिर वॉज है वो नो चैलेंज को देखकर है। When the matter is taken up again, अब जब मैटर फिर से उठा लिया गया है, टेकअप का मतलब होता है एंगेज हो जाना किसी मैटर में, तो इस मैटर को जब फिर से टेकअप किया गया है या फिर इस मैटर में फिर से एंगेज हो रहा है कोर्ट, इस मैटर के अंदर फिर से मतलब इस मैटर को उठाया गया है, तो मैटर को देखकर इज है और ये थर्ड फॉर्म दे रखी है तो पैसिव है, अगेन यहाँ पे एडवर्ब हो जाएगा। The court should bestow, bestow का मतलब होता है गिव, प्रदान करना। तो कोर्ट को क्या करना चाहिए? कोर्ट को ध्यान देना चाहिए on the high court order. किस पर? हाई कोर्ट ऑर्डर पर। हाई कोर्ट ऑर्डर क्या था? दैट, ये दैट इस ऑर्डर के लिए है, जिसने कि गेव राइज टू, इसका मतलब होता है ट्रिगर करना, वो ऑर्डर जिसने कि ट्रिगर किया था। क्या ट्रिगर किया था? द प्रोसीडिंग्स, प्रोसीडिंग्स को, प्रोसीडिंग्स मतलब कार्यवाहियां, है ना। एन ऑर्डर, एक ऐसा order that shows extraordinary zeal, जो कि दिखाता है असाधारण उत्साह, जोश, है ना। जील का मतलब वीगर, उत्साह, जोश, टू प्रोटेक्ट रिलीजियस सेंटिमेंट, किसके लिए? धार्मिक भावनाओं को सुरक्षित रखने के लिए, प्रोटेक्ट करने के लिए। फिर समझना, when the matter is taken up yet ag-, uh, taken up again, अब जब मैटर को फिर से उठा लिया गया है, फिर से इसमें एंगेजमेंट दर्शा रहा है कोर्ट, तो कोर्ट को ध्यान देना चाहिए हाई कोर्ट के ऑर्डर पर, जिस हाई कोर्ट के ऑर्डर ने इन प्रोसीडिंग्स को ट्रिगर किया। भाई ये कार्रवाई क्यों हो रही है? उस हाई कोर्ट के ऑर्डर के कारण हो रही है। एक ऐसा आदेश जो कि यहां असाधारण उत्साह या जोश दिखाता है, किसके लिए? रिलीजियस सेंटिमेंट को प्रोटेक्ट करने के लिए। कि हाई कोर्ट ने आदेश इसलिए दिया क्योंकि हाई कोर्ट चाहता था कि धार्मिक भावनाओं को आहत नहीं होने दिया जाए। वाइल रिफ्यूजिंग, वाइल के साथ जब वर्ब लगाते हो तो आईएनजी फॉर्म में लगती है, ठीक है। तो रिफ्यूज करने के दौरान pre arrest bail, pre arrest bail का मतलब वही एंटिसिपेटरी बेल या एडवांस बेल, है ना, अग्रिम जमानत। तो इस चीज को रिफ्यूज करते हुए, इस चीज को मना कर दिया, इलाहाबाद हाई कोर्ट की बात है। The high court has made an unusual claim, तो हाई कोर्ट ने एक असामान्य सा दावा किया है। हाई कोर्ट सब्जेक्ट है, हैज मेड इसकी वर्ब है, अनयूजुअल एडजेक्टिव है, क्लेम नाउन है। दैट द टाइटल तांडव, अभी तांडव वेब सीरीज के बारे में है, ठीक है, कि जो टाइटल है Tandav, itself could hurt the sentiments of a majority of Indians, वो खुद ही टाइटल खुद इटसेल्फ रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन होता है वैसे, लेकिन यहाँ पे इटसेल्फ है वो इंफेटिक प्रोनाउन है। जब किसी सब्जेक्ट के बाद में सेल्फ या सेल्फ जुड़ता है तो इसका मतलब वो उस पर जोर देने के लिए काम आता है, तो ये इंफेटिक प्रोनाउन कहलाएगा। कि जो त-, अ, टाइटल है तांडव, इस खुद टाइटल ने ही, ये टाइटल क्या कर सकता है? कुड हर्ट, कुड पॉसिबिलिटी बता रहा है, ये हर्ट कर सकता है क्या? सेंटिमेंट्स, भावनाओं को। किसके sentiments? Of a majority of Indians, अनेकों भारतीयों के सेंटिमेंट्स को, क्योंकि it is associated with Lord Shiva, क्योंकि ये जुड़ा हुआ है किससे? भगवान शिव से।
फिर समझना, जो प्री अरेस्ट बेल है उसको रिफ्यूज करते हुए, उसको इनकार करते हुए, उसको खारिज करते हुए हाई कोर्ट ने एक असामान्य सा दावा किया है कि जो तांडव आपने टाइटल रखा है वेब सीरीज का, ये टाइटल खुद ही अनेकों भारतीयों के सेंटिमेंट्स को आहत कर सकता है, क्योंकि इसका ताल्लुक किससे है, लॉर्ड शिवा से है। तो इट को देखकर इज है, तांडव ये टाइटल जो है इसको देखकर could hurt है, और हाई कोर्ट सब्जेक्ट है, इसकी वर्ब हैज मेड है, वाइल के साथ आईएनजी लगता है, ठीक है। इट हैज ऑब्जर्व्ड, इट यहाँ पे हाई कोर्ट के लिए है, इसने ऑब्जर्व किया है, इसने ये फाइंड आउट किया है दैट एल्यूडिंग टू, एल्यूड का मतलब होता है सजेस्ट या हिंट, इशारा करना, ठीक है। इट हैज ऑब्जर्व्ड, इसने ये पाया है that alluding to Lord Ram, कि जो इशारा करना है लॉर्ड राम की ओर, लॉर्ड राम की ओर संकेत करना है, gaining popularity on social media, ठीक है, जो कि सोशल मीडिया पॉपुलैरिटी प्राप्त कर रहा है, इज अ रेफरेंस टू, ये संकेत है, ये स-, ये सु-, अ, सजेशन है, ये इशारा है, रेफरेंस के साथ टू लगता है, किस ओर, अयोध्या डिस्प्यूट की ओर, अयोध्या विवाद की ओर, एंड देयरफॉर ऑफेंसिव, और इसीलिए ये क्या है, अपमानजनक है, ये ऑफेंसिव है, अनोइंग है, हर्टिंग है, ठीक है। ऑफेंसिव हमने देखा था, ऑफेंडिंग का ही सिनोनिम है। अब कोर्ट ने क्या पाया, कोर्ट ने ये ऑब्जर्व किया कि लॉर्ड राम की ओर इशारा किया गया है और वो चीज पॉपुलर हो रही है सोशल मीडिया पर, तो ये रेफरेंस जो है ना, लॉर्ड राम की ओर इशारा आपने किया, भगवान राम की ओर इशारा किया, और वो रेफरेंस किसका दिया आपने, वो रेफरेंस दिया अयोध्या डिस्प्यूट का, अयोध्या विवाद का, और इसीलिए ये चीज क्या है, ऑफेंसिव है। It has a sweeping claim, sweeping का मतलब दावा, सॉरी क्लेम का दावा, स्वीपिंग एडजेक्टिव है, यहाँ पे इसका मतलब है सर्वव्यापक, वाइड रेंजिंग। तो इसका बहुत ही व्यापक सा दावा है that the Hindi film industry, कि जो हिंदी फिल्म इंडस्ट्री है, इन कॉन्ट्रास्ट टू, ये होता है के विपरीत, कॉन्ट्रास्ट में टू लगता है, के विपरीत, it's southern counter parts, southern मतलब दक्षिणी, काउंटर पार्ट्स का मतलब जैसा काम यहाँ पे बॉलीवुड करता है वैसा ही काम वहां पे जो टॉलीवुड करता है या साउथ के अंदर जो इंडस्ट्रीज हैं वो करती हैं, उनके लिए काउंटर पार्ट। काउंटर पार्ट का मतलब है जो काम मैं यहां कर रहा हूं वही काम किसी और क्षेत्र में कोई और कर रहा है तो वह मेरा काउंटर पार्ट कहलाएगा, ठीक है। It has a sweeping claim, तो यहां पे इसका एक बहुत ही व्यापक सा दावा है हाई कोर्ट का कि हिंदी फिल्म इंडस्ट्री जो है, जो दक्षिणी फिल्म इंडस्ट्री है उसके विपरीत वो जनरली डिसरेस्पेक्टफुल, वो सामान्यतया डिसरेस्पेक्टफुल रही है, इसने अपमानित किया है किसको, हिंदू रिलीजन को, हिंदू धर्म को इसने अपमानित किया है, ये कहना चाहता है। इट वुड बी अनफॉर्चुनेट, ये दुर्भाग्यपूर्ण होगा। इट यहाँ पे सब्जेक्ट है, वुड इसकी वर्ब है, ठीक है, इसका मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब है, बी इसको देखकर वी जीरो फॉर्म है। तो ये दुर्भाग्यपूर्ण होगा if the judiciary lets itself, judiciary मतलब न्यायपालिका, क्या दुर्भाग्यपूर्ण होगा कि यदि न्यायपालिका लेट्स इटसेल्फ बी सीन, यदि वो अपने आप को देखने देती है, ठीक है, लेट मतलब किसी को अलाउ करना, इफ मैं, इफ आई से कि आई लेट हिम गो, मैं उसे जाने देता हूं, मैंने उसे जाने दिया, ठीक है, तो ये अलाउ करने के सेंस में है कि अलाउड हिम टू गो, ऐसा कह सकते हो कि ये अनफॉर्चुनेट होगा, ये दुर्भाग्यपूर्ण होगा कि अगर न्यायपालिका, दे लगेगा जुडिशरी, ध्यान रखना, एग्जीक्यूटिव हो तो भी दे लगता है, लेजिस्लेचर हो तो भी दे लगता है, कि अगर जुडिशरी अपने आप को देखने देती है किस रूप में, as departing from its record of protecting individuals, कि जो जुडिशरी जो है डिपार्ट कर रही है, डिपार्ट का मतलब यहाँ पे इस स्थान को छोड़ रही है, प्रस्थान कर रही है यहाँ से। इसका रिकॉर्ड रहा है, किसका रिकॉर्ड रहा है, प्रोटेक्टिंग इंडिविजुअल्स, आ, कि ये, आ, जुडिशरी जो है वो हमेशा से ही लोगों की रक्षा करती रही है। लोग कौन से, हैरेस्ड बाई, जिनको प्रताड़ित किया गया है, किनके द्वारा, बाई दोज, उन लोगों के द्वारा, क्लेमिंग, जो दावा कर रहे हैं, that there religious और कल्चरल सेंटिमेंट्स, कि उनके धार्मिक या सांस्कृतिक जो भावनाएं हैं उनको आहत किया गया है। हर्ट की तीनों फॉर्म सेम होती है, ये पैसिव वॉइस है। By some work of art, किस द्वारा, किसी भी आर्ट के फॉर्म में, जैसे डिजिटल मीडिया पे ये जो वेब सीरीज है उस माध्यम से, मूवी के माध्यम से, सॉन्ग के माध्यम से, किसी कविता या कहानी के माध्यम से, कोई भी फॉर्म हो सकता है। और इवन रिमार्क्स, या फिर यहां तक कि रिमार्क्स के माध्यम से, टिप्पणियों के माध्यम से, और जेस्चर्स, जेस्चर्स एक्सप्रेशन, एक्सप्रेशन के माध्यम से सेलिब्रिटीज के द्वारा, ठीक है। तो यहां पे ये अनफॉर्चुनेट होगा यदि जुडिशरी अपने आप को दिखाने देती है इस रूप में कि जुडिशरी ने, जुडिशरी का एक रिपो-, रिकॉर्ड रहा है, न्यायपालिका का रिकॉर्ड रहा है कि न्यायपालिका हमेशा से ही रक्षा करती रही है इंडिविजुअल्स की, उन इंडिविजुअल्स की जो कि प्रताड़ित रहे हैं उन लोगों के द्वारा जो लोग दावा करते रहे हैं कि उनके धार्मिक या सांस्कृतिक भावनाओं को आहत किया गया है किसी भी आर्ट की फॉर्म में या फिर रिमार्क्स के द्वारा या सेलिब्रिटीज के द्वारा, जेस्चर्स के द्वारा, ठीक है। तो उनके द्वारा उनकी रक्षा करती रही है। अगर यहाँ पे ये दिखाती है कि हम लोग अब रक्षा नहीं कर रहे हैं इनकी, तो ये दुर्भाग्यपूर्ण होगा। जुडिशरी इट सब्जेक्ट था, वुड बी वर्ब थी, जुडिशरी सब्जेक्ट था, लेट्स वर्ब है। रिलीजियस और कल्चरल सेंटिमेंट्स ये और के बाद में देखेंगे, हालांकि कल्चरल सेंटिमेंट्स यहाँ पे सब्जेक्ट है, हैव बीन हर्ट इसकी वर्ब है, पैसिव वॉइस है। द न्यू नॉर्म्स, जो नए नियम हैं फॉर रेगुलेशन, किसके लिए, ऑनलाइन कंटेंट के रेगुलेशन के लिए, कि ऑनलाइन कंटेंट ऐसा होना चाहिए, इसको इस तरीके से रेगुलेट करना है। हैव देयर ओरिजिन, तो new norms for regulation of online content have their origin, have इसको देखकर है, उनका मूल क्या है, ये नए नॉर्म्स का मूल क्या है, ये नए नॉर्म्स क्यों आ रहे हैं। In the Supreme Court voicing concern, voice concern का मतलब अपनी चिंता जाहिर करना, एक्सप्रेस concern, ठीक है, कि सुप्रीम कोर्ट ने चिंता जाहिर की है किस बारे में, चाइल्ड पोर्नोग्राफी के बारे में। पोर्नोग्राफी समझते हैं, अश्लील साहित्य को बोलते हैं, तो चाइल्ड पोर्नोग्राफी के बारे में और कंटेंट, और कंटेंट के बारे में, वो कंटेंट जो कि दैट इज रिलेटिव प्रोनाउन है, इससे संबंध हो गया। कुड प्रोवोक, प्रोवोक का मतलब इंसाइट करना है, उकसाना है, भड़काना है, तो वो कंटेंट जो कि इंसाइट कर सकता है सेक्टेरियन वायलेंस को, सेक्टेरियन का मतलब कोई भी संप्रदाय से संबंधित, कोई भी पंथ से संबंधित है ना, उस वायलेंस को। फिर समझना, तो नए नॉर्म्स हैं किसके लिए, ऑनलाइन कंटेंट के रेगुलेशन के लिए, उनका ओरिजिन किसका, कहां से है, मतलब लेखक बता रहा है कि उसका मूल कैसे आया, कैसे बात हम कर रहे हैं इस नए नॉर्म्स की। वो इसलिए है कि सुप्रीम कोर्ट ने चिंता जाहिर की है किस बारे में, चाइल्ड पोर्नोग्राफी और उस कंटेंट के बारे में जो सेक्टेरियन वायलेंस को प्रभावित कर सकता है, जो धर्मनिरपेक्ष मतलब जो सांप्रदायिक जो हिंसा है उसको भड़का सकता है।
While that was a justified concern, अब ये कह रहे हैं यद्यपि ये जो concern था कोर्ट का ये जस्टिफाइड है, ये बिल्कुल सही है, जस्टिफाइड का मतलब अनु मतलब उचित है, ठीक है। तो जहाँ हम ये कह सकते हैं कि ये जो concern है सुप्रीम कोर्ट का ये एकदम उचित concern था, उचित चिंता थी। The tendency to allow anyone, जो प्रवृत्ति है, जो टेंडेंसी है किसी को भी अलाउ करने की, अलाउ करने की, एनीवन किसी को भी, प्रोफेसिंग वो व्यक्ति जो एडमिट करता हो, प्रोफेस का मतलब होता है एडमिट करना, जो एक्नॉलेज करना, जो स्वीकारता हो क्या, अ सेंस ऑफ हर्ट, कि उसको आहत किया गया है, उसको ऐसा आभास है कि उसको हर्ट किया गया है, और वो क्या कर रहा है, टू प्रोसिक्यूट एनीवन, वो किसी पर भी मुकदमा कर देता है, एनीवन किसी पर भी, एनीवेयर कहीं पर भी, इन द कंट्री देश में, शुड नॉट बी एनकरेज, तो इस चीज को एनकरेज नहीं किया जाना चाहिए, इस टेंडेंसी को एनकरेज नहीं किया जाना चाहिए। फिर समझना, ये जो टेंडेंसी है, इस टेंडेंसी को शुड नॉट बी एनकरेज, इसको प्रोत्साहित नहीं किया जाना चाहिए। पैसिव वॉइस है, टेंडेंसी क्या है? टेंडेंसी ये है कि आप किसी को भी अलाउ कर रहे हो जिसको ऐसा लग रहा है कि मेरी भावनाएँ आहत हुई है, मैं किसी पर कभी भी केस कर सकता हूं के देश में, ठीक है। ये जो टेंडेंसी है इसको एनकरेज नहीं किया जाना चाहिए, ये बात भी है। हालांकि आपका चिंता है वो बिल्कुल वाजिब है, लेकिन फिर भी ये भी होना चाहिए, ये चीज़ भी एनकरेज नहीं की जानी चाहिए। विरोधाभासी स्टेटमेंट है, वाइल से दो क्लॉज जुड़ते हैं। द हायर जुडिशरी, जो उच्च न्यायपालिका है, इज एक्सपेक्टेड, उससे ऐसी आशा की जाती है, to clamp down, clamp down का मतलब इंपोज करना होता है, थोपना होता है, लेकिन यहां पे है to take strict action. Clamp down का मतलब है टू टेक स्ट्रिक्ट एक्शन, सख्त कदम उठाना, टू टेक स्ट्रिक्ट एक्शन, सख्त कदम उठाना, ठीक है। तो क्या कह रहा है, the higher judiciary is expected, जो उच्च न्यायपालिका है उससे ये एक्सपेक्ट किया जाता है to clamp down on the market place of outrage. Outrage का मतलब क्या होता है? एंगर। आउटरेज से मतलब क्या होता है? एंगर। तो हायर जुडिशरी से एक्सपेक्ट किया जाता है कि वो स्ट्रिक्ट एक्शन ले, किस चीज पर? जो ये आप केंद्र बना रहे हो ना एंगर का, ये जो गुस्से का केंद्र बना रहे हो, मार्केट प्लेस बना रहे हो, मार्केट प्लेस वैसे तो बाजार है, लेकिन यहाँ पे एक केंद्र सेंटर मान लो, तो गुस्से की जो बातें हैं उस पर यहाँ पे, अ, क्लैम्प डाउन करे, स्ट्रिक्ट एक्शन ले, नॉट ज्वाइन इट, ठीक, और इसको वो ज्वाइन ना करे, ठीक है। हाई जुडिशरी को ये है कि वो इसमें शामिल ना हो, बल्कि इस पर स्ट्रिक्ट कार्यवाही करे। तो ये था आज का एडिटोरियल। हाई जुडिशरी सब्जेक्ट था, जिसकी वर्ब है, <clears throat> टेंडेंसी सब्जेक्ट था, शुड नॉट बी वर्ब है, दैट सब्जेक्ट था, वो जिसकी वर्ब है। प्रोफेस का स्वीकार करना है, क्लैम्प डाउन का स्ट्रिक्ट एक्शन लेना है। अब देखिए रिवीजन, आउटरेज, आउटरेज का मतलब होता है इंडिग्नेशन, क्रोध, गुस्सा, तो पहले को जोड़ देंगे किससे? डी से। दूसरा है प्रोफेस, प्रोफेस का मतलब होता है एडमिट होना, मीन्स यहां पे आ जाएगा ई, स्वीकार करना। एल्यूड का इशारा करना होता है तो सजेस्ट कर देंगे, ए यहां पे आंसर आएगा। फिर है स्ट्रिंजेंट, स्ट्रिंजेंट का मतलब होता है सख्त, तो यहां पे आपका आंसर आएगा बी। और डिस्कंसर्टिंग का अनसेटलिंग, बेचैन कर देने वाला, तो सी। ठीक है, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए।
तो ये आज का एडिटोरियल था। मुलाकात होगी अब कल शाम पाँच बजे नए सेशन के साथ। तब तक के लिए नमस्कार। Thank you very much.